तो दोस्तो फिराजरे हम आपके सामने एक नई वीडियो के साथ एक नई टोपिक के साथ जिया दोस्तो बताते के आज की वीडियो में बात करेंगे साल 1956 में आने वाली और बड़ी फिल्मों के बारे में और दोस्तो वही पर जानेंगे सबी फिल्मों की बॉक्स ओपिस कलेक् तो बस आप इस वीडियो के साथ वने रहेगा और दोस्तों वहीं पर जारेंगे कि साल 1956 में किस फिल्म को मिलेते सबसे ज़्यादा नंबर और किस फिल्म के साथ हुई थी नाई शागे दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं बात करते हैं सबसे पहली फिल्म की तो फिल्म का नामता पॉकिट मार ये मूवी साल 1956 माई थी फिल्म इसमें हमें नजर आये थे दिवानन के साथ वहीदा रह्मान और प्रान भी एहम किदार में थे अगर हम बात करें इस फिल्म के बॉक्स ओपिस कलेक्शन के बारे में वज़ट के बारे में हिट और लॉप के बारे में तो आपकी जयनकारी के लिए वदा चलू के इस फिल्म का वज़ट 30 लाख रुपे था इसने बॉक्स ओपिस इंडिया पर लाइफ टेम 35 लाख रुपे कमाई थे वहीं इंडिया के ग्रोज कलेक्शन हुए 50 लाख रुपे और ये मूवी एक्शन पॉमेटिव पैमिली फिल्म लेकिन ये मूवी बॉक्स ओपिस पर एक एवरेश थावित हुई थी अगली फिल्म आई थी साल 1956 में फिल्म का रामता से आईडी ये मूवी साल 1956 माई थी ये फिल्म इसमें हमेरी नजर आये थे देवानन के साथ और भी एक्टर एहम के दार में थे अगर हम बात करें इस फ फिल्म का वजड़ 30 लाख रुपे था इसने बॉक्स ओपिस इंडिया पर लाइट टेम 90 लाख रुपे कमाई थी वहीं इंडिया के ग्रोस कलेक्शन वे एक कड़ोर 50 लाख रुपे और ये मूवी एक्शन कॉमेटी फैमली फिल्म थी लेकिन ये मूवी बॉक्स ओपिस पर सूपर रूपर हिट साबित अगली फिल्म आई थी साल 1956 में फिल्म का नाम था चोरी चोरी ये मूवी साल 1956 माई थी फिल्म इसमें हमें नज़र आये थे राज कपूर के साथ पिरान और वहीदा रह्मान एहम केदार में थी अगर हम बात करें इस फिल्म के बॉक्स ओपिस कल सौप के बारे में तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए वताच चलू के इस फिल्म का वजट तीस लाख रुपे था इसने बॉक्स ओपिस इंडिया पर पचास लाख रुपे कमाई थी वहीं इंडिया के किरोज कलेक्शन हुए एक कड़ो रुपे और ये मूवी एक्शन क ओमेटी फैमिली फिल्म की लेकिन ये मूवी बॉक्स ओपिस पर एक हिट साबित हुई थी और दोस्तों ये राजकपूर साब की बहुत ही शामदार मूवी थी चोरी चोरी क्योंकि इसमें जो राजकपूर का किरदार था काबले तारिव था अगली फिल्म आई थी साल 1956 में फिल्म का नाम था इंसानियत ये मूवी साल 1956 थी ये फिल्म इसमें हमें नजर आये थे देवानन के साथ दिलित कुमार और वहीदा रह्मान भी एहम किरदार में थी अगर हम बात करें इस फिल्म के बॉक्स ओपिस कलेक्शन के बारे में वजजट के वारे में हिट्ट और फ पे था इसने बॉक्स ओपिस इंडिया पर 75 लाख रुपे कमाई थी वहीं इंडिया के ग्रोस कलेक्शन हुए 95 लाख रुपे और ये मूवी एक्शन कॉमेटिव फैमिली फिल्म थी लेकिन ये मूवी बॉक्स ओपिस पर एक सेमी हिट जाबित अगली फिल्माई थी साल 1956 मे राज्टपूर एहम किर्दार में थे इस फिल्म का वजट 30 लाख रुपे था इसने बॉक्स ओपिस इंडिया पर लाइव टेम 25 लाख रुपे कमाई थी वहीं इंडिया के ग्रोस कलेक्शन हुए 30 लाख रुपे और ये मूवी एक्शन कॉमेटिव फैमिली फिल्म थी लेक तूफान और दिया ये मूवी साल 1956 माई थी फिल्म इसमें हमें एक नजर आये थे राजंदर कुमाईर इसमें एहम केडार में थे अगर हम बात करें इस फिल्म के बॉक्स ओपिस कलेक्शन के बारे में वजट के बारे में हिट्टो और फ्लॉप के बारे में तो दोस्तो जानकरी के लिए वदा चलू के इस फिल्म का वजट चालिस लाक रुपे था इसने बॉक्स ओपिस इंडिया पर सत्तल लाक रुपे कमाई थी वहीं इंडिया के ग्रोस कलेक्शन हुए एक कड़ो रुपे और ये मूवी एक्शन पॉमे थी फैमिली फिल्म थी लेकिन ये 19 ennis 56 माई थी फिल्म इसमें हमें निजराय देवानन इसमें एहम के दार में थे अगर हम बात करें इस फिल्म के बॉक्स ओपिस कलेक्शन के बारे में वजट के बारे में तो दोस्तों आपकी जहनकारी के लिए वदा चलू के इस फिल्म का वजट 25 लाक रुपे था इसने इंडिया पर 36 लाख रुपे कमाई थी वहीं इंडिया के ग्रोस कलेक्शन हुए 70 लाख रुपे और ये मुवी एक्शन, कॉमेटी, फैमली फिल्म थी लेकिन ये मुवी बॉक्स ओपिस पर एक वुरी तरीके से एवरे साबिद हुई थी अगली फिल्म आयए थी साल 1956 में फिल्म का नाम था आवाज ये मुवी साल 1956 माई थी फिल्म इसमें हमें नजर आये थे राजंदर कुमार के साथ और भी एक्टर एहम केडार में थी अगर हम भात करें इस फिल्म के बॉक्स ओपिस कलेक्शन के बारे में वजट के बारे में हिट और फ्लॉप के बारे में तो दोस्तों आपकी जानकरी के लिए वताच चलू के इस फिलिम का वजट 25 लाख रुपे था इसने बॉक्स ओपिस इंडिया पर लाइफ टेम 26 लाख रुपे कमाये थी वहीं इंडिया के गिरोष कलेक्शन हुए 32 लाख साल 1956 में फिलिम का नाम था रंगीन राते ये मुझी साल 1956 माई थी फिलिम इसमें हमें नजर आये थे संजीब कुमार इसमें एहम के दार में थे अगर हम बात करें इस फिलिम के बॉक्स ओपिस कलेक्शन के बारे में वजट के बारे में हिक्ट और फ्लॉप के बारे में तो तो दोस्तो आपके लिए वताच चलू कि इस फिल्म का वजट 30 लाख रुपे था इसने बॉक्स ओपिस इंडिया पर 75 लाख रुपे कमाई थे वहीं इंडिया के ग्रोस कलेक्शन हुए 95 लाख रुपे और ये मुवी एक्शन कॉमेटिव फैमिली फिल्म थी लेकिन ये मुवी बॉक्स ओपिस पर एवरेस साभीत हुई थी तो ये रहीं साल 1956 में आने वाली कुछ और बड़ी फिल्में तो इन सभी फिल्मों में से कौन से मुवी आपके जादा पसंद है अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दे और दोस्तो फिल्में नहीं हो या पुरानी सभी इन्फोर्मेंशन अपडेट आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी तो दोस्तो अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें क्यूंकि आपके ही लाइक से हमारी असल अन्दिया नहीं है